नमस्कार बहुत स्वागते आप समी का वीमर भारत टीवी और आपके साथ हूँ मैं छवी फागला जरिकाबरों की शुरुआत करते हैं भजनाम रद संद फ्रैवचन सहित मेले का आयोजन हुआ मेले में रात्री को हनमान जी महराज की बैन पाजा के साथ ग्राम सिंगोत कला और सिंगोत खुर्द में शोभाय आत्रा निकाली गई शोभाय आत्रा में जीवन्ध ज्हांकिया आकृष्ण का केंद्र बनी इसे पहले पंचामरत से जलाभिशेक किया गया और रात्री में कायक कलाकार हरीराम यादव एंड पाठी के द्वारा भजन संद्या में भचनों की प्रस्तुतिया दी गई पंचमुकी हनुआन मंदर के सिंदूर का चोरा चड़ा कर फूल बंगला से ज्हांकिया सजाए गई शुरधालों ने हनुआन चालिस सा का बाठ किया और महा आरती की जमवर रामगड उखन शेत्र के रायसर थाना पुलिस ने दोसा मनोहर पुर हाईवे पर रात्री के समय सबजी वै अन्यमाल वाहन वाहनों के आगे थार जीप लगा कर वाहन चालकों से नगदी वै मुबाइल लूट पार्ट करने की वार्दात में 15 दिन से फरार चल रहे दो और आरोपियों को गिरफतार किया है जैपुर ग्रामेंट पुलिस अदिक शक मनीश अगरवाल ने मंगलबार को जानकारी देती हुए बताया कि रायसर थाना शेत्र में दोसा मनोहर पूर हाईवे पर माल वाहक वाहन चालकों से रात्री के समय हुई यूट पार्ट की वार्दात को गंभीटा से लेते हुए वार्दात का खुलास्ता करने वा मुल्जिम को गिरफतारी करने के लिए अतरेक पुल सदिक शक धर्मेंदर कुमारिया दव जमवार रामगट प्रतादिकारी शिवकुमार भारतवाज के निरदेशन में रायसर थाना दिकारी रामधन साडिवाल के नेतरत्व में टीम गठित की गई गठी तीम ने साक्षय संकलित कर विशेश साइबर तकनीक का प्रयोग करते हुए घटना में पराद चल रहे सतीश वखेम चंद उर्फ खेमा को सुमवार को गिरफतार कर लिया जिनको मंगलवार को नियायले में पेश कर पीसी कम जैसी प्राप्त किया गया मामले में पूर्व में घटना में प्रयोक्त वाहन थार जीब सहित मुल्जिम सुनील स्वामी और फिसर जीब गुगरबतार कर लूटी गई राशी में से सोला सु रुपए परामत किये जा चुके हैं श्री गंगानगर में एसीबी ने बड़ी कारेवाही को अंचाम दिया है दरसल श्री गंगानगर के रैसिंग नगर के गुर्तेच कॉलनी में ग्रामविका सदिकारी सुरेश मीना गाम लखा हाकम को ट्राप किया है बच्चों के नविनी करण के लिए ग्राम सेवक ने रिश्वत मांगी थी ग्रामविका सदिकारी सुरेश मीना को रिश्वत लेते एसीबी ने रंगे हाथो गिरफतार कर दिया परिवादी से आरोपी ग्रामविका सदिकारी को 10,000 रुपए की रिश्वत लेते हुए पकड़ा ACBDSB भूबिनर सोनी ने कारिवाही को अंजाम दिया है जमवा रामगड उखन शित्र की आंधी पंचायत समिती के गाउ भगवान कुरा में भूमियाजी महाराज मंदर में मूर्ती प्रतिशान एवम कलश्यात्र की कारिक्रम का आयोचन गुआ कलश्यात्र में गाम की महिलाओं ने डीजे की गानों पर नाचते गाते तता हातों में द्वजाग लेकर कलश्यात्र के आगे चल रहे थे द्वज एवम कलश कारेक्रम में रायपोर सरपंच नीरच मीना, रामनारेंट फागना, शंकर फागना, मुकेश फागना, रामकल्यान फागना, रामकिशन फागना, पूर्व सरपंच, मोहनलाज, शर्मा सहित, काफी संख्या मिलूप मौचूत रहे श्री गंगरेगर की घरसाना उखंच शेत्र के गाव 9PSDA के राजके उचमादमिक विध्यालेक अक्षा बारा कलावर्ग का परिणाम शांदार रहा विध्याले की चांदरा रित्व ने 93.40% अंक लेकर विध्याले में प्रथम इस्थान प्राप्त कर रावला तहसील में तृतिय इस्थान हासल किया वही महक प्रीत कॉर्ड ने 90.60% अंक लेकर द्योतिय इस्थान प्राप्त किया विध्याले के शांदार परिणाम को लेकर समस्त ग्रामवासियो वे विध्याले परिवार में खुशी की लहर है प्रधना चारे चेत राम, व्याक्यता, विशाल सिंग, बंत कुमार, राजकुमार और समस्त स्टाफ शांदार परिणाम को लिकर भरपूर बदाया मिल रही है और इसी दोरान विध्याले के वरिष्ट शारे रिक्षिक्षक मौमार तफेल, राजकुमार वरिष्ट अध्यापक मांजू ने टॉपर रुतु का साफा पेना कर सम्मान किया मुखे रूप से विध्याले की 12-16 एकारगी पुरसकार के लिए भी चैनित हुई है भरतपुर में वैर भुसावर पुलिस ने अदालत के दोरान जारी गिरफतारी वारंट पर अदालत में विचारा धीन चल रहे मामले में चार साल से फरार चल रहे आरोपी को गिरफतार कर लिया बुसावर थाना दिकारी मदनलाल मीना ने जानकादी देते हुए बताया कि दौसल जिले के सलेमपूर थाना की गाव जलालपूर निवासी राम सिंग पुत्र कल्यान सिंग गुर्चर अदालत में विचाराधीन चल रहे पुराने मामले चार साल से फरार चल रहा था जिस पर SP के द्वारा 2000 का इनाम भी गोशिश था जिसको DST टीम ने बुसावर थानी के सहयोग से दविश्टे कर उसे गिरफतार कर लिया जिससे संबदे न्यायले में उसको पेश किया जाएगा राजसान राज्य भारत स्काउट गाइड स्थानी संग अनुकर के द्वारा राजकी उचमादमिक विध्याले मोहताज सादुल पुर्चुण चुरू के प्रधान जारेपत से प्रमोशन होकर अनुकर के CBEO पद पर सुशोविद होने वाली राष्टपती अवार्डेट शिक्षिका से सम्मानित सुमन जाकर का अनुकर कारेले में बधारने पर भारत स्काउट काइड अनुकर की द्वारा सकाफ और शॉल पैना कर चुरू जोबित क्या गया इसे अफसर पर CBEO मैडम ने कारेले के बाहर पार्क में बौधा लगा कर और परिंडा भान कर अपने पत की शुडवात की सचीव राजराम डाल ने सुमन जाकर को स्काउट काइड जोती वद्दिव्य संसार पत्रिका भेट की सुमन जाकर ने सवी स्काउट गाइड की प्रिशंसा करते हुए देश और समात सेवा के लिए हर समय तयार रहने के लिए प्रेड़त किया अनुपकर की ग्राम पंचायद 12H में नरेगा कारे चल रहा है जिससे काफी समय से अर्णियमिताओं के आरूप लगाते हुए आजाम आदमी पार्टी के कारेकर दाओं और मंद्रेका श्रमिको के द्वारा रोश प्रदर्शन किया गया और अनुपकर पंचायद समिती विकास अदिखारी वैभव अरोडा को ग्यापन स्वापा गया मंद्रेगा श्रमिकों ने ग्यापन में उलेग किया की ग्राम पंचायद 12H में जो मंद्रेगा चल रहा था कार्य उसमें काफी अर्ण यमिताल देखने को मिल रही है मजदूरों की हाजरी काफी दिनों से नहीं लग रही LTC 12H संदीब वेह को अफगत करवाने पर भी उन्होंने बात नहीं सुनी और साथ ही मजदूरों को काम पढ़ना आने को कहा इसके साथ ही श्रमिकों ने आरुप लगाते हुए कहा कि JTO महेश शोनी कभी भी काम देखने नहीं आता इसी मामले में रोश व्यक्त कद्रे हुए मंद्रेगा श्रमिकों ने अनुगज विकास सदिकारी वेभव अरोडा से अपील करते हुए कहा कि इस मामले पर संग्यान लेकर जल्द से जल्द उचित कारवाई की जाए और श्रमिकों ने सरकार से अपील करते वे कहा कि ओनलाइन हाजरी के सिस्टम को हटा कर ओफलाइन किया जाए क्योंकि ओनलाइन हाजरी में सरवत आउन होने के कारण कई बार हाजरी नहीं लगती और घंटों तक इंतिजार भी करना पड़ता है तो इस समस्या उस तर से वेरिफाई हो जाती है कि वास्त हमें सोट रगी को तक्रिकी दिक्कत है तो उनको ओफलाइन हाजरी और उनमत की जाए तो में नहीं समाच से तुसर यह ऑॉनलाइन हाजरी के करना हती होगी चूबकी एनममे की सोट्वेर बारत सरकार ने लागू कर दिया है तो उसमें टखनीकी सोट्वेर का मावला तो कभी इसमें तखनीकी दिक्कत को भी सोफ्ट्वार अपडेशन का साइट मैंटेनेंस का इत्यादिकारे चलते हैं तो तेम्परेरी इसमें समस्या आती रहती है लेकिन उसका तुरंत मोक्के पर समाधान भी करवाया जाता है जल्दी से जल्दी शेकर कुछ समस्या को समाधान कर NMMS अच्छे से लागू करूए जम्वा रामगड उखन शेत्र की ग्राम पंच्छाय थौलाई बस स्टैंड एवं व्राइपूर स्टैंड पर नव जैनिस आई-ए-स नेहा ब्यादवाल और आई-ए-स निशा ब्यादवाल व्यांधी पंच्छाय समिती की प्रधान मांसी मीना का जन प्रतिनिद्यों व्याम जनता की और से बड़े ही धूमदाम से हर्शुल लास के साथ माला और साप अपना कर स्वागत किया गया इसे अफसर पर राम स्वारूक मीना सरपंच ठोलाई, नीरज मीना सरपंच रायपूर, रायपूर सरपंच प्रतिनिदी, हंसराज मीना, पंच्छाय समिती सगसे, कल्यान सहाय, शर्मा सहित, तुनों बहनों को जन प्रतिनिद्यों और ग्रामिनों ने बढ़ाया दी गुसावर थाना पुलस से मंगलवार को धाने में पूर्व में दर्ज हत्या की मामले में दो जनों को धाना इलाके से ग्रफतार किया है। गुसावर थाने में कई जनों के नाम जद करते हुए अभियोग दर्ज हुआ था। और साथ ही दर्ज मामले की जाच करते हुए पुलिस के अनुसंधान अधिकारी ने इस हत्या कान के दो आरोपियों को मंगलवार के दिन ग्रफतार कर लिया है। अही के लिए पेश किया जाएगा। फुलिस ने बताया कि अन्य आरोपियों की तलाश जारी है। पीस पास 2022 को धीनली और नाथो के नगला के बीज के दिन ग्रफतार निवासी विन्य और फिविट्टू की लास मिली थी। इस पे उन्पुदमदर रिवादा और उसमें हमने दफ्टेश कियो दफ्टेश करके कल शाम को दो इनके आरोपी जो हैं एक तो शुक्मिंद्र उचुनमून निवासी नातुपा नगला और वलें तुमेडा निवासी एत्रामपरा को जाता किया है। दो हूँ ईसे हम संदन जारी है, छेश्ट को इसमेर हुरू को सी मेर ही है। अभी खीतर सूर्च गेहा है, रहो और रीकोड क dalam गेहा है। रकोड के अंदर iloset बहा है का थी चुटिर तो दो हम उत्याक्ति गेए हैं। कि आज हम जाले में पेश किया है तो पीशी हम उता है अगरी के साथ नमस्कार